Hello friends, my name is Sanjay Jain and आज के इस एपिसोड में हम लोग स्टडी करेंगे अबाउट Google Adsense. इससे पहले वाले सेशन में हमने स्टडी किया था about pay per click, about search engine marketing. हमें वेबसाइट पर ट्रैफिक किस तरीके से इंप्रूव करना है इसका सेशन हम लोगों ने किया था, इसकी स्टडी की थी। लेकिन अब जो सेशन हम आपके सामने कर रहे हैं ये सेशन है how to make money online, मतलब इंटरनेट से आप मनी कैसे जनरेट करेंगे, कैसे पैसे कमाएंगे। तो इस टॉपिक पे हम आपको बताएंगे Google Adsense क्या होता है, what is publisher, what is advertiser, इसके एग्जाम्पल्स क्या क्या हैं। तो उसको स्टार्ट करते हैं स्टेप बाय स्टेप। अगर हम बात करते हैं Google Adsense की, so Google AdSense is an advertising placement service by Google. ये गूगल कंपनी का एक प्रोग्राम है जो कि गूगल ने इसको रन किया है। इससे पहले जब मैंने आपको गूगल एडवर्ड के बारे में बताया था, तो गूगल एडवर्ड क्या होता है, is like कि किसी को अगर ट्रैफिक इंप्रूव करना है तो वहां से वो एक कैंपेन बनाएगा। अगर किसी को पैसे कमाने हैं तो Google Adsense से कमाएगा। The program is design for website publisher who wants to display targeted text, video or image advertisements on website page and earn money site visitor views or click on the ads. जो लोग अपनी वेबसाइट से पैसे कमाने चाहते हैं सो वो adsense से अप्लाई करते हैं और कोई भी अगर उस एड पर क्लिक करता है तो उसका कुछ ना कुछ अमाउंट उस पर्सन को मिलता है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ये मैंने एक साइट ओपन की है lapno.org, जैसे अभी आप देखेंगे इसमें इन्होंने एक कंटेंट राइट किया है how to embed a YouTube video with sound muted. इस कंटेंट में एक एड डिस्प्ले हो रहा है, that's a part of Google AdSense. अगर कोई भी यूजर इसे क्लिक करेगा तो इसका अमाउंट उस यूजर को मिलेगा। लाइक जिसने क्लिक किया उसको नहीं मिलेगा, जिसकी ये वेबसाइट है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं क्लिक करता हूं तो जो इस वेबसाइट के फाउंडर हैं मिस्टर अमित अग्रवाल, उनको ये अमाउंट मिलेगा। अमाउंट कितना मिलेगा ये डिसाइड होता है कि लाइक लोकेशन कहाँ की है, या फिर वो ऐड किस टाइप का है, टेक्नोलॉजी ऐड है या फिर कोई हेल्थ का ऐड है या कोई मूवी का ऐड है, तो उस केस पे डिसाइड होता है। अभी आप देखेंगे इसमें और भी कई सारे ऐड हैं। जैसे आप देखेंगे यहाँ पे एक ऐड लगा हुआ है, एक वूट कंपनी है उसका ऐड है। आप और भी स्क्रॉल करेंगे ये टेक्स्ट ऐड डिस्प्ले हो रहे हैं। तो कोई भी यूजर अगर क्लिक करता है या फिर अगर हम बात करें अगर उसने क्लिक नहीं भी किया, केवल इंप्रेशंस हो रहे हैं, तो उस इंप्रेशंस के भी कुछ ना कुछ अर्निंग, कुछ ना कुछ अमाउंट उस वेबसाइट ऑनर को मिलता है। तो वो अपने वेबसाइट के कंटेंट को मोनेटाइज कर सकता है। मोनेटाइज का मतलब ये होता है कि उससे पैसे कमा सकता है। अगर उसका कोई यूट्यूब चैनल है, वो यूट्यूब वीडियोस बनाता है और वीडियोस खुद उसी के हैं, तो उसको भी वो मोनेटाइज कर सकता है। तो that's a very interesting feature of Google AdSense कि आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको Google Adsense से अप्लाई करने की ज़रूरत है and you can make money a lot.
तो नेक्स्ट अब बात करते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं जब मैंने आपको वेबसाइट में बताया that's a part of Google AdSense, जहाँ पे आप टॉप में एक मार्क देखते हैं, एरो का मार्क आता है। अगर आप माउस ओवर भी करेंगे तो वहाँ पे आ जाएगा दैट्स अ Google Adsense. और कुछ एड्स ऐसे होते हैं जहाँ पे वो मार्क नहीं आता, इट मीन्स कि वो Google Adsense के नहीं है। क्योंकि बेस्ट थिंग आप Google Adsense में क्या देखेंगे कि कोई भी अगर वो ऐड होगा, जैसे अगर मैं इसी बात करूँ तो आ जाएगा एड्स बाय गूगल। आप अगर स्क्रॉल भी करेंगे तो यहाँ पर भी आ जाएगा एड्स बाय गूगल, और भी स्क्रॉल करेंगे यहाँ पर भी देखिए आ रहा है एड्स बाय गूगल। तो कहीं पर भी कोई ऐड होगा, अगर वो गूगल कंपनी का है तो गूगल ने वहाँ पे एक लोगो, एक you know kind of label add किया होगा, that's logo, that's ad from Google company. So इस तरीके से आप उसको रिकॉग्नाइज कर सकते हैं। सो, अगर मैं Publisher की बात करूं, क्योंकि Adsense में it's online money making system में दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, पहला तो Publisher और दूसरा होता है Advertiser। तो Advertiser के बाद बाद में करेंगे, पहले बात करते हैं Publisher की। So a publisher is an individual or company that promotes an advertiser product or service in exchange for earning a commission. जैसे कि अगर मैंने बात की, आपके पास एक वेबसाइट है, आप पैसे कमाने चाहते हो तो you will be a publisher, आप Publisher हो गए क्योंकि आपकी एक वेबसाइट है। जैसे अगर मैं बात करूं अमित अग्रवाल की, तो ये अमित अग्रवाल की वेबसाइट है। सो, अगर Publisher की बात करूं तो he is a publisher. Then advertiser कौन है? Advertiser वो है जो एड डिस्प्ले कराता है, जो अमाउंट स्पेंड करता है। जैसे कि अगर मैं बात करूं ये बूट कंपनी की, तो बूट कंपनी क्या हो गई, ये Advertiser हो गई क्योंकि इसने पैसा दिया है। और अगर मैं लैबनॉल की बात करूं तो ये है Publisher, क्योंकि ये एड डिस्प्ले हो रहा है लैबनॉल की साइट पर। जैसे कि आप मेट्रो में कई सारे एडवर्टीजमेंट्स देखते हैं, आपने देखा होगा मेट्रो में जाते हैं, लाइक you know कई सारे एड्स डिस्प्ले होते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो ये एड, ये एड लगाया हुआ है इंडिया मार्ट का। तो यहाँ पर इंडिया मार्ट क्या है, एक Advertiser है जिसने कुछ थाउजेंड्स डॉलर दिया होगा मेट्रोज कंपनी को और उसने उसका एड लगाया होगा। पैसे किसको मिल रहे हैं, वो मिल रहे हैं मेट्रो को। तो मेट्रो क्या हो गया उसके लिए, Publisher. तो Metro is a publisher, India Mart is a advertiser. तो इसी तरीके से हम समझ सकते हैं कि Advertiser, एडवर्टाइज वो होता है जो अमाउंट पे करता है, लाइक कुछ ना कुछ अमाउंट जनरेट करता है। किसे जनरेट करेगा वो, जब वो किसी की वेबसाइट पर एड्स डिस्प्ले कराता है। जैसे कि आप देख सकते हैं इंडिया मार्ट यहाँ पर Advertiser है, और अगर हम बात कर रहे थे यहाँ पे लाइक मेट्रोज की, तो मेट्रो एक Publisher है। सो, अब एक एग्जाम्पल से मैं आपको बताना चाहूंगा कि दोनों में मेन डिफरेंस क्या है Google Adsense में, एडवर्ड में। सो, देखिए Adsense एंड एडवर्ड दोनों company like is from Google, Google company he honour है। अब Adsense से क्या होता है, ये एक Publisher है, Adsense is a publisher, और एडवर्ड्स क्या होता है, दैट्स फ्रॉम Advertiser. सो जिसी को वेबसाइट का ट्रैफिक चाहिए, फॉर एग्जाम्पल आपकी एक वेबसाइट है, आपको वेबसाइट पर ट्रैफिक इंप्रूव करना है, तो आप कांटेक्ट करेंगे एडवर्ड से, दिस वन। अब गूगल क्या करेगा, गूगल जिन लोगों ने अपनी वेबसाइट्स को adsense से you know sign up किया हुआ है या अकाउंट क्रिएट किया हुआ है या those who are who wants to make money, तो वो एड उसकी वेबसाइट पे प्लेस कर देगा। सो, ये क्या है, एक दूसरे के you know that's a reciprocal कि एक तरफ से ऐड आया दूसरी साइड पे ऐड लगाया। तो अगर adsense नहीं होगा तो एडवर्ड वर्क नहीं कर सकता। तो adsense के लिए जरूरी है कि एडवर्ड हो और एडवर्ड के लिए भी जरूरी है कि adsense हो। जैसे कि अभी आपने देखा कि ये मैंने साइट ओपन किया लैपनल डॉट ओ आर जी। अगर इस तरीके से अगर मैं एक साइट ओपन कर लूँ लाइक अबाउट डॉट कॉम, तो आप देखेंगे अबाउट डॉट कॉम में like you know millions of articles हैं। अब कोई भी यूजर अगर आर्टिकल को रीड करेगा तो वहां पर भी कहीं ना कहीं तरीके से एड्स डिस्प्ले होते हैं। सो, जैसे कि uh, इसमें एक मैं आर्टिकल ओपन कर लेता हूँ, दिस वन। अब ये मैंने कंटेंट ओपन किया हुआ है, एक पार्टी आइडियाज का कंटेंट ओपन किया है। सो, अभी आप देखेंगे यहाँ पर भी एक एड डिस्प्ले होगा। सो, उस एड का जो फॉर्मेट है या कहीं ना कहीं वो बिल्कुल डिफरेंट होता है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे एक, एक सॉफ्टवेयर का प्रमोशन हो रहा है यहाँ पर, राइट। अगर आप देखेंगे ये टैक्स एड है, ये होस्टिंग सर्विस का प्रमोशन हो रहा है। आप और भी अगर स्क्रॉल करेंगे तो आपको और भी कई सारे एड्स मिल जाएंगे यहाँ पे। सो डिपेंड करता है कि उस साइट का कंटेंट क्या है, उस साइट में यूज किए हुए कीवर्ड्स क्या हैं। जैसे कि ये देखिए, ये, ये जो कंटेंट यूज किया गया है ये पार्टी वर्ड इसमें आ रहा है, लेकिन अगर मैं लैपनॉल की बात करूं तो इसमें कहीं ना कहीं यूट्यूब आ रहा है या लर्निंग आ रहा है या फिर कहीं ना कहीं प्लेयर, मतलब it's are related to infotainment, like entertainment हो गया या लाइक टेक्नोलॉजी हो गया। तो इस तरीके से टेक्नोलॉजी क्या है तो टेक्नोलॉजी से रिलेटेड एड डिस्प्ले होंगे, इंटरटेनमेंट से रिलेटेड एड्स डिस्प्ले होंगे, और कोई अगर हेल्थ है या कोई पार्टी है तो वो पार्टी से रिलेटेड एड डिस्प्ले होंगे। तो जिस तरीके का आपका कंटेंट होगा एड्स उसी तरीके से डिस्प्ले होते हैं। जैसे कि आप देखिए यहाँ पे एक जो एड आ रहा है वो जीमेल का एड आ रहा है, ये एक कंपनी है उस कंपनी का एड डिस्प्ले हो रहा है। अगर इसी तरीके से अगर आप कोई और भी कंटेंट रीड करेंगे तो वो एड आपके रोटेट होते थे, चेंज होते रहते हैं। तो बेस्ट थिंग Google Adsense में ये है कि दैट्स अ कॉन्टेक्चुअल। कॉन्टेक्चुअल का मतलब ये होता है कि वो एड चेंज होते रहते हैं। अगर आप फॉर एग्जाम्पल किसी और भी लाइक पेज पर आते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इस वाले पेज पे आ गया तो वो एड चेंज हो जाएगा, उस एड की जगह कोई दूसरा एड होगा, मे बी हो सकता है पहले वाला ही एड हो, लेकिन एड इसमें चेंज होते रहते हैं, डिपेंड्स अपॉन कंटेंट। अब देखिए जैसे कि अगर मैं इस पे आ गया इस कंटेंट पर, अब देखिए यहाँ पे गूगल वेब होस्टिंग आ गया और इससे पहले वाले पेज पर डिफरेंट एड था। और भी स्क्रॉल करेंगे तो आपको और भी एड्स डिस्प्ले हो जाएंगे। इसमें एक प्लगइन आता है, उस प्लगइन का नेम है एड ब्लॉक। जैसे कि हमारा जो फर्स्ट सेशन हुआ था तो मैंने आपको बताया था कि what is ad block. Ad block आपके वेबसाइट पर डिस्प्ले हुए एड को ब्लॉक कर देता है। So if you are using AdSense and you want to learn, then make sure कि आपने एड ब्लॉक को टर्न ऑफ किया हो, सो that आप आइडिया ले सकते हैं कि किस वेबसाइट में कैसा एड डिस्प्ले हो रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर एक IHG का एक एड डिस्प्ले हो रहा है और इससे पहले वाले वेबसाइट पर डिफरेंट एड था।
सो, ऐसे और भी कई सारे एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि अगर मैं बात करूँ यूट्यूब का एक एग्जाम्पल ले, ले लेता हूँ मैं। So that's a very you know interesting feature of YouTube कि आप कोई भी अगर वीडियो देखते हैं, अगर मूवी देख रहे हैं तो मूवी से रिलेटेड आपके पास ऐड आ जाएगा। अगर आप for example like you know कोई टेक्नोलॉजी का वीडियो देख रहे हैं, मोबाइल रिव्यूज देख रहे हैं तो उसका ऐड डिस्प्ले होगा। जैसे फॉर एग्जांपल मैं इसमें होंडा का एक ये वीडियो है पावर ड्रिफ्ट का, ये मैं देख लेता हूँ। तो आप देखेंगे इसमें इसी से रिलेटेड, ये क्योंकि ऑटोमोबाइल का है तो ऑटोमोबाइल से रिलेटेड, या कई बार ऐसा भी होता है कि लाइक मैंने पहले डिस्प्ले किया हुआ है, अब देखिए ये ऐड मेरे पर डिस्प्ले हो रहा है। सो, इसका मतलब क्या है कि you know that's a contextual. अगर आप मैं रिफ्रेश करूंगा तो वो डिफरेंट ऐड डिस्प्ले होगा। अब देखिए मैं यहाँ पे एक कार का एक ओपन कर लेता हूँ, मैंने बाइक क्या किया था, क्योंकि बाइक क्या होता है मोस्टली you know जो उसको चलाते हैं वो मेल चलाते हैं, मोस्टली चलाते हैं, तो इसलिए वहाँ पे एक मैन का ऐड आ गया। अभी देखिए अब मैंने भी कार को ओपन किया हुआ है तो देखिए यहाँ पे एक एक्सेंट का ऐड आ रहा है। और अब यहाँ पे जो येलो लाइन देख रहे हैं, डॉट देख रहे हैं, डॉट का मतलब जैसे जैसे वीडियो आगे प्ले होगा यहाँ पर एक ऐड डिस्प्ले हो जाएगा। देखिए यहाँ पे एक ऐड आ रहा है आईसीआईसीआई बैंक का। अब जैसे और भी आगे आप आ जाएंगे, आप इस डॉट पे आएंगे तो आपका ऐड चेंज हो जाएगा। मे बी हो सकता है किसी और कंपनी का। सो लेट्स सी कौन सा ऐड डिस्प्ले हो रहा है। अब देखिए अभी हम एक बाइक का वीडियो देख रहे थे तो इसमें कार का भी ऐड आया, बाइक का भी ऐड आया और बैंक का भी ऐड डिस्प्ले हो गया। सो, ये क्या होता है कि जैसे जैसे आप पेज को रोटेट करते हैं, चेंज करते हैं, वो आपके ऐड भी चेंज होते रहते हैं। अब अगर मैं बात करूं, जैसे ये आप ऐड देख रहे हो एक्सेंट, अगर कोई भी क्लिक करेगा तो वो पेज कहाँ पर ओपन होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, आपने इस पे माउस ओवर किया हुआ है, आप इस लाइन पर आप देखिए यहाँ पे क्या डिस्प्ले होता है लास्ट में।
देखिए यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है Google ads services dot com. तो ये एक गूगल का पेज है, Google Adsense का एक ऐड है। जैसे आप क्लिक करेंगे आप एक पेज पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने इस पे क्लिक कर दिया, क्लिक करने पे गूगल ने इसकी जो एक ट्रैकिंग आईडी होती है उसको भी नोट डाउन कर लिया है, क्योंकि tracking ID is also very important, क्योंकि अगर हुंडई कंपनी ने ये ऐड क्रिएट किया हुआ है तो उनको पता होना चाहिए कि किस you know location से वो ऐड क्लिक हुआ है। तो अब देखिए ये होता है एक लैंडिंग पेज, यूज़र ने क्लिक किया और वो यहाँ पर पहुँच गया। तो अब देखिए कोई भी यूज़र यहाँ से डिटेल्स फिल कर सकता है, like email ID, mobile number, और ये डिटेल्स जाएगी हुंडई के जो भी शोरूम है उन लोगों के पास, तो वो आपको कॉल बैक करेंगे that if you are interested in Hyundai car and all. So ये एक मोटिव होता है ऐड बनाने का, और ऐड बनाने के बाद लाइक you know ये ऐड डिस्प्ले होता है जो पर्सन अपने वेबसाइट से मनी जनरेट करना चाहते हैं। सो, ये जो मैंने आपको डिफरेंस बताया Google Adsense और एडवर्ड के बारे में, अगर मैं एक लाइन में बोलूँ आपको, so AdSense is for those जो ऑनलाइन वेबसाइट से या अपने कंटेंट वीडियो से पैसे कमाना चाहते हैं, और एडवर्ड का मतलब वो होता है जो अपनी वेबसाइट के लिए ट्रैफिक जनरेट करना चाहते हैं। सो, इसमें मैंने आपको कई सारे एग्जाम्पल्स दिए, हो आई होप कि आपको वो सारे एग्जाम्पल्स समझ में आए होंगे। हमारा जो नेक्स्ट सेशन होगा उस सेशन में हम स्टडी करेंगे कि Google Adsense के अकाउंट को लॉगिन कैसे करना होता है, साइन अप कैसे करेंगे। मतलब nowadays Google AdSense is not easy, sometime it's very difficult and sometime is very easy, depends upon कि आपकी वेबसाइट किस तरीके से, आपका कंटेंट क्या है, आपका लाइक थीम क्या है, नीश क्या है। तो बहुत सारी बातें हम लोग डिस्कशन करेंगे नेक्स्ट सेशन में। सो आज के इस सेशन में इतना ही। Thank you so much for joining us.
Thank you for watching this video. For more videos, please subscribe our YouTube channel. Thank you.